असलाव अलेकुम और खुशाम दी फूचर स्टॉक्स का यह पहला एपिसोड है और हम बहुत खुश हैं कि एक इखराई उनिवर्सिटी पहली उनिवर्सिटी है पाकिस्तान की जिसने एक इंसिटीट स्ट्राइश किया है इस चुट फूचर इस्टाडी इसका नाम है मैजन आज हमें इस इंसिटीट की जरूरत इस वज़े से महसूस होती है कि दुनिया में तब्दीरियां बहुत तेजी से आ रही हैं तो हमें मालूम करना भी जरूरी है कि इमर्जिन ट्रेंट्स क्या हैं ताके हम मुनासिब तरीके से अपनी फूचर की प्लैनिंग कर पाएं आज हमाई दुनिया जिस ग्लोबल क्राइसिस से गुदर रही है जिसका इंपक्ट हम पे लोकली रीजनली और ग्लोबल लेवल पे होता है उसका एक जो हमें अभी फौरी तोर पर महसूस हुआ वो कॉविट के नतीजे में हुआ जहां पर पूरी दुनिया इस एक बीमारी स मतासर हुई जिससे हमें पता चला कि दुनिया नासर ही है कि completely interconnected हो चुकी है बलके interdependent भी है तो आज इन मसायल पे जो ग्लोबल भी है और लोकल भी है और इसके मताबिक इनको सामने रखते हुए आज मुक्तलिफ फील्ज में जो technological advancement हैं उन trends को सामने रखते हुए जो social development के goals है sustainable development के goals हैं उनको अपने सामने रखते हुए जो economy में नई तरदीलियों की जरूरत है उनको मदे नजर रखते हुए क्या education होनी चाहिए किस तरह के skill sets की हमें तैयारी करानी है अपने students को कौन सी jobs हैं जो पुरानी खतम हो रही हैं कौन सी नई jobs हैं जो आ रही हैं overall education में changes की बेतहाशा जरूरत है और आज इस education के मामने पे बात करने के लिए हमारे साथ studio में तश्रीफ फर्मा है हमारे वाइस चांदर प्रोफेसर डॉक्टर वसीम काजी साथ ये माहरे ताली में इन्होंने बहुत अर्से तक इल्म के शुबे में नुमाया कार परदगी दिखाई है universities को चलाने इनको manage करने में इनका बेतहाशा तजरूर्बा है फलसफे के ये तालिबन रहें ये अच्छी तरह से जनरल जो पिक्चर्स हैं उनको बनाने के काबिल है तो आज हमारी ये खुशक्समती है कि हम इनसे ये बात मालूब कर पाएंगे कि आज के emerging trends क्या है आज हमारी education को re-shape कैसे होना है हमारे students को किन चीज़ों की तैयारी करनी है तो हम शुरू करते हैं में पहले सवाल से बहुत शुक्रिया डॉट साब आप तश्रीफ लाएं बहुत शुक्रिया आप अब लाया आप जाएंगे तो बहुत दिनों से हम लों का ये प्रोग्रेम था कि आपसे हमारी बातचीत हो और हम तमाम लोगों के साथ जो इल्म हासिल किया आपने उसको शेयर कर पाएं आपने जिस तरह मैनेज किया है अभी कॉविट के जमाने में तो हम समों ने देखा कि किस तरह की दुश्वारियां थी और उसके बावजूद भी एकराई इनुवर्सिटी ने इस प्राबलम को अपने लिए चैलेंज के बज़ के साथ साथ अपरचिनिटी बना लिया तो आप ये चैलेंज को अपरचिनिटी के तौर पर आपने कैसे कन्वर्ड किया किस तरह से आप इसके बारे में सोचते हैं देखिए अगर आप कई फिजिसिक्स्ट की परसीव किया और ये दुनिया बिग बैंक जैसे बड़े हाथसे से लेकर आज एक दूसरे ग्लोबल वर्ल्ड व्यू के अंदर सामने आ रही है ये दुनिया आज ये कहने की कोशिश कर रही है कि गो के ब्लैक होल में जाकर टाइम और स्पेस कांस्टेंट हो जाती है और उसके साथ साथ ब्लैक होल जैसी चीज़ भी वैनिश हो जाती हो और अपी बिल अफ टाइम ये बहुत एक इंपॉर्टन एलिमेंट है या एक ऐसी चीज़ जो के आप की वजूद की या दुनिया के बजूद की नफी कर रही हो वो खुद भी खत्म हो जाएगी तो ये जो ये चीज़ इनसान को उमीद बखशते हैं और वो उमीद ये बखशते हैं कि हाथसा ख़ुआ कितना भी बड़ा हो डिजास्टर ख़ुआ कितना भी बड़ा हो चैलेंज को कितना भी बड़ा हो वो उतनी ही opportunities अपने साथ लेकर आता है हमारा फहम इस बात की गमाजी करना चाहिए उसको कि उस opportunities का वो इदराख कर सके और जो लोग उस opportunities का इदराख कर सकते हैं वो ही लोग दुनिया में काम्याब consider कर लाते हैं अभी आपने बहुत अच्छे तरीके से तारुफ में दुनिया के हवाले से बात बताने की कोशिश की मुझे ये लगता है कि दुनिया के अंदर कई revolution आप जैसा कि जानते हैं सब लो made be first industrial revolution, made be second industrial revolution, made be third industrial revolution हर revolution के नतीजे में जहां दुनिया आगे बढ़ी, वहां कई क्राइसिस नेवी जाना बलिया ये third industrial revolution था, इसने हमारे को गोके एक education system दिया लेकिन वो education system के पीछे जो इखलाकियात थी वो इखलाकियात ये थी कि जादा खुशी, जादा लोगों के लिए हासल करनी है किल्मिनेट जाके हुई एक जगा पर एक खास किसम के लोगों के पास सरमाय को महफूज कर ले हैं और इसी की बनियाद पे आपके जितना भी education structure बना, खुआ वो निसाब के अंदर हो, खुआ वो delivery of curriculum की सता पे हो खुआ वो जामियात की governance structure हो, आपको तमाम का तमाम इसी ultimate objective पे के जहां जाके सरमाया महधूद हो जाए चन हातों में, उनकी ही philosophy को justify करने में लगा रहा यानि हमने कहा कि हमें ऐसे लोग चाहिए हैं जो फुलानी industrial requirement के लिहाज से fulfill कर सकें, तो इसलिए हमने industry की linkage को अपने curriculum के साथ जोड़ा और जोड़ने के बात हमने ये सोचा, कि हमने अब ऐसे लोग तयार करने है, ये जो fourth revolution आया, इस fourth revolution ने बात बताने की कोशिश की, कि आप जिसके लिए खुशी हासिल करना जा रहे हैं, वो इनसान हैं, और इनसान जो था, उसका बुनियादी सवाल क्या था, हमें उस पे सोचने की जरूरत है, और वो सवाल ये था, कि इनसान ने अपनी जिन्दगी कैसे गुजार लिया, और उस जिन्दगी को गुजारने के एक बड़ा और आज हम लोग उसको विटनेस भी कर रहे हैं, क्लाइमिट क्राइसिस वजूद में आया, ये बहुत बड़ा मामला है, फिर आप ये भी देखते हैं कि थर्ड इंडिस्ट्री रिवलूशन के बाद एक क्लिर कट एकानमिक डिवाइड भी आपको नजर आती है, और क्लास कांशिसनेस और क्लास मुक्तलिफ सोशल इस्ट्रक्शर्स भी नजर आते हैं, जो कि थर्ड रिवलूशन के ही मामला है, फिर आप देखते हैं कि जियो पॉलिटिकल डिवाइड भी वर्ल्ड के अंदर नजर आती है, कि दियरा डिविलपिंग कंट्रीज, दियरा अंदर डिवलूप कंट्रीज, उसके साथ साथ उनके मुक्तलिफ एदारे हैं, जो उसको जिस्टिफाइड करने वाले एदारे भी मौझूद हैं, कि हम डिवलूप कंट्रीज, डिवलूपिंग कंट्रीज के लिए क्या कर रहे हैं, और डिवलूपिंग कंट्रीज के लिए बुनियादी जिन्दगी से अलग कर दिया गया है हमारा सरमाया है हयात तो हयात खुद है न तो ये एक बुनियादी बात है कि हमने इल्म हासिल करना था हयात को बेतर बनाने के लिए जिन्दगी को बेतर बनाने के लिए और जिन्दगी की एकस्पेक्टेंसी को बढ़ाने के आप देखते हैं कि थर्ड रेवलुशन ने एक और क्राइसिस जनम लिया पैंडमिंग के सूरत में आपको नजर आया तो हेल्थ एक युनिवर्सल इशू के तौर पे हमें रियलाइजेशन भी उसका नसर आया फिर थर्ड इंडिस्रियल रेवलुशन की बड़ी फॉर्म जो क के तहद हम ये बात जानने की कोशिश कर रहे हैं कि टेक्नालोजी कैसे हमें आपस में कनेक्ट कर रही है कैसे इंटर डिपेंडेंट बना रही है और हैल्थ के इस इशू ने में जैसे आपने निशान देग गई कि इनसान को कैसे कनेक्ट कर दिया कैसे लोग जोग्राफिकल boundary से बालतर हो गए, ethnic issues से बालतर हो गए, religion के issues से बालतर हो गए और एक value neutral objective सामने आया of valuing life पर से, यह है ultimate objective, sustainable development goals should also revolve around this objective, अब जिन्दगी को बहतर बनाने के लिए जो resources हैं, उनकी मसावी तक्सीम कैसे होगी, यह एक बड़ा मामला है, शिहत की सहूलियाद बगएर किसी social consciousness के साथ कैसे हर एक को मेसर होगी, यह बड़ा मामला है, तालीम को इल्म के साथ और शोर के साथ कैसा जोड़ा जाएगा, यह एक बड़ा मामला है, पहले हमने तालीम को इल्म नाफे के कांसेप में जोड़ा और उसको जोड़ा एकनामिक डिवलप्मेंट के साथ I am not against economic development, I am more towards an economic development जो के आपकी value add कर रही हो life की quality को बहतर बनाने के लिए जो के divide create ना कर रही हो, जो के सरमाए को महदूत नहीं कर रही हो चन शराफिया के हाथों में, बलके वो सरमाए को इस्तेमाल हो रहा हो जैसे के इनसान का मकसद हयात था तो इसका मतलब यह हुआ कि इस तमाम इनसानी तारीख ने और इनसान की तारीख की जो भी जद्दो जहत रही उसके पीचे जो भी political capitalist आजाइन थे उसने उसको distract किया और उसके नतीजे में तीन बड़े क्राइसिस हमें दुनिया ने विटनेस किये और वो थे climate के क्राइसिस, environmental क्राइसिस, health क्राइसिस और आप digital divide का क्राइसिस जो अवे वाज़ तोर पे नजर आने की कोशिश नजर आ रहा है कि कैसे developing countries और develop countries और within developing countries में जो मुक्तलिफ social classes हैं वो कैसे इस digital divides के अंदर बकाइदा फील होती हुए उनको नजर आ रही होती है तो ये एक पूरा समझे सियाको सबाग है इनसानी तारीक का अब इनसानी तारीक का ने अपनी तारीक से सबक क्या सीखा है इनसान ने अपनी तारीक से अब ये सबक सीखने की कोशिश करने चाहिए कि अगर मुझे इन तीनों क्राइसिस को उवरकम करना है तो मुझे अपनी जिन्दगी को मुझे इन्फरादी सता पर और इश्तिमाई सता पर एहमियत देनी पड़ेगी और वो उन तमाम चीजों से मावरा होनी चाहिए जो मेरी सोच के साथ मनसूप किये हैं मैंने अपने किसी एक खास पोलिटिकल एकनामिक अजाइम के साथ और अजमी होना चाहिए है कि मैं कितना अपने दिमाग को अपनी सोच को अज़ाद कर सकता हूँ इमेंसिपियेट कर सकता हूँ इन तमाम रेट्रोग्रेट किसम की सोचों के से और उसको कितना करीभ ला सकता हूँ जिन्दगी को बहतर बाना लगे यह दिस इस सम्टिंग जो के फ्यूचर है इंसानियत का अब आप आजए यह सस्टेनिबल डिवल्पेंट गोल हैं जो सतरा के सतरा हमने आइडेंटिफाई कियें वो सतरा के सतरा गोल भी अगर आप देखें वो रिवॉल्फ इसी के गिर्द कर रहे हैं और लेकिन उनको भी उ के वो अल्टीमेटली वो उस किसम की जियो पॉलिटिकल डिवाइड पैदा ना कर दें जो के जियो पॉलिटिकल डिवाइड हैब्स और हैब नॉट्स के अंदर हमें माजी में भी नजर आती रही है अब यह है तमाम आपने बहुत इच्छी दरीके से कांटेक्स बताया हमे कि आज हम किस कांटेक्स्ट में हैं आपने बताया है कि हमारा मकसद हयात अपनी जिंदगी और इस्तमाई जिंदगी को हामनाइज करना है आपने बताया कि जो हमारी माश्रती प्रैक्टिसेज रही है जो एकॉनमिक प्रैक्टिसेज रही है उसने उन चैलेंजिस को जनम दि वो इंपेक्ट कर रही है, पिर आपने ये बताया है कि इंटर कनेक्टेड वर्ल है, और इसमें हमारा मुखस सिर्फ अपने और दूसरे का ख्याल के वजाए, आस पास माहौल में जतनी चीज़े हैं, दूसरे जानदार हैं, दूसरे बे जान चीज़े हैं, इन सबसे मिलके एक कनेक्टेड वर्ल बनता है, और इसको हमको नए जमाने के हसाब से, नही ज़रूरियात के हसाब से, इन चैलेंजिस को सॉल्फ करना है, उसमें आपने कुछ बताया कि एकॉनमिक मॉडल को जो है, वो पहले पुराना जो था, और आज के नए मॉडल के लिए आपने का के नए नए इस तरह से में सोचना है, तो जो अमरजिंग ट्रेंड्स हैं, एकॉनमिक मॉडल के, वो आज दुनिया किस तरह से सोच रही है, ये किस तरह बदल रही है, देखें मईश्यत का जो मकसद था, वो शुरू से इनसान की जिन्दगी को बहतर बनाना, अब आप देखिए, ह जिन्दर आलूदगी को हम बाकाइदा मैसूस करते हैं, और ये सब की सब असर डाल रही हैं जिन्दगी की कॉलिटी पर, और लाइफ एक्सपिक्टिंसी के रेट पर, कते नजर इस बात के के हमारा ग्रोथ, पॉपॉलिशन ग्रोथ रेट बढ़ा है या कम हुआ है, एक फैटलिस्टिक बात है, ये तो एक डेस्टिंड बात है, और दोरानिया क्या है, इन्फ़ादी सता पे और इसको कैसे वो किया जा सकता है, साइन्टिफिक तरीके से वॉल्फ करके, असल मामला यह है कि जो भी दोरानिया है, वो कितनी उसकी कॉलिटी ओफ लाइफ और उ बना सकते हैं, यानि जिन्दगी के गिर जब तक मैशत का निजाम घूमता रहेगा, आप बाकाइदा एक पीसफुल कॉलिटिटिव लाइफ देख सकेंगे और अब्जर्व कर सकेंगे, जो के अल्टिमिट आबजेक्टिव है आपका, अब आप आजाईए, कि मैशत का डिर से तो एजुकेशन का तालुक जोड़ दिया, लेकिन वो बाकाइदा एलिनियेशन और बेगाना हो गया, कॉलिटि ओफ लाइफ से, और लाइफ पर से, हमारा जो मकसद था, तालीम का, वो था आगए, शहूर का मकसद, वो था कि हमने, सोच को कैसे अजाद करना है, हमने अपनी जिन्दगी को बेहतर बनाना है, हमने वो जो बेहतर लफज था, वो तो यूटिल्टिरियन फिलासिफी थी, उसको हमने बाकाइदा जैसे मैंने पहले निशान दे की, उसको एक सर्पलस वैल्यू के साथ जाके रिलेट कर दिया, और यही बनियादी वज़ा जैसे मै मैं कहा रहा हूँ, बना क्राइसिस की, अब आप यह देखिए कि जो यह जो तीनों मामलात हैं, बलके चौता मामलात भी, कि जिन्दगी, तालीम और मईशत, यह तीनों आपस में जुड़े हैं, और नथी हुए में, अगर आपने पहले तालीम को थर्ड इंडस्रियर रिव रिवोलूशन जो है, इंडस्रियर रिवोलूशन आपको यह बता रहा है, बारवा बता रहा है, कि आपको डिमांड लिट एजुकेशन के साथ, एकनामी के अंदर यह मामलात आ रहे हैं, कि वो तो सारे काम रिवोट कर लेंगे, बिलकुल, बिलकुल, आप तो नापैद हो जाएंगे उनकी मईश्यत के लिए, आपकी तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी, तो असल आपकी जरूरत वहां पर पड़ेगी, अब आप कहते देए, जनाप इनसान जो है, वो एक इखलाकी कदरे देना वाला आदमी, जानवर है, या आप कहे लीजे, इस्पीशीज है, अब आप ये देखिए, अब इनसान या तालीम या मईश्यत किस डगर पे जाने को जारी है, अगर सारे इंडिस्ट्री के अंदर 40 परसन, 60 परसन रबोर्ट काम कर रहे हैं, और वो जज़्जमेंट भी कर पा रहे हैं, वो डिसीजिजन मेकिंग भी कर पा रहे हैं, वो एथिकल भी कर पा रहे हैं, ड्राइविंग से लगा कर किसी भी हाइस लिवल कंप्यूटर की, तो तालीम का मकसद इनसान के लिए क्या रहा है, क्या तालीम का मकसद फिर वाला मकसद हो जाएगा, कि सिर्व वो मजीद चंद लोगों को प्रोड्यूस कर दें, जो कि चंद रुबोर् को हासल करना है, आपको सच की आगई होनी चाहिए, आपको जिन्दगी को बेहतर बनाना चाहिए, यह है बुनियादी तालीम का स्ट्रक्चर, तो निसाब भी जो है, वो भी इन्फरादी सता पर आ जाएगा, जो निसाब पहले एक युनिवरसल ली स्ट्रक्चर हो रहा था और हम एक खास किसम का माश्रा और एक खास किसम की नसल और एक खास किसम की कौम बनाने में लगे वे थे, वो अब बाकाइदा एक इन्सान की सता पर आ जाएगा, एक फर्ट की सता पर आ जाएगा, देखिए आज आप बात करते हैं इन्डूज़ डिफरेंसें इन यह सब आपको online education में भी हो रहा है, hybrid education में भी हो रहा है, face to face education में भी हो रहा है, और आज आप बात कर रहे हैं, गूगल की सता पर, apple की सता पर के हमें degree नहीं चाहिए भई आपकी, हमें तो skills वो लादो जो हमें चाहिए, तो आप skill based, आप education की तब जा रहे हैं, आप problem solving attitude की तब रहे हैं, और यही नही वो skills है, reasoning की skill, creativity की skill, और यह नहीं नहीं है, यकीन मानिये, बिल्कुल नहीं नहीं है, यह असल skills थी इनसान की, और हमने इसको overshadow कर दिया, और हमने मुक्तलिफ robotic की form में अपने जनम, आप यह देखिए, आप यह देखिए, जो आप अकसर आप भी इस करते हैं, हरारी का भी, more or less वो भी यही बात करने की कोशिश कर रहा है, कि इनसान ने आने वाले वक्तों में क्या इनसान नापैद हो जाएंगे, क्या वो ही इर्तका की मनजिल में उसी बंदर के लेवल पे रह जाएंगे, जैसे बंदर उस लेवल पे रह गए थे, क्या हम उ इसको शवूर की बन्याद पर बनाता है, जब तक हम अपने इस करेक्टरिस्टिक को तखलीक की, शवूर की, प्राब्लम सॉल्विंग की करेक्टरिस्टिक को, वेरिबल्स को और वैल्यूस को इनकलकेड करते रहेंगे, अपनी एजूकेशन सिस्टम के थूरू, और वैल्य जाएगा, एक जो अपने बात की बहुत एहम बात है, कि आज हम इस तालीम में पहले भी जासे है, आपने का कि थर्ड इंडिस्ट्रियल रिवलूशन के जमाने में, हमें तालीम को चेंज करना पड़ता है, जब भी को तबदील ही आती हमारे जराय पाइदावार में, तो फ सेट्स हम लोंने तयार की, जो एजुकेशन प्रोवाइडर्स थे, उनका इंफिसिस ये था कि किस तरह जॉब मिले, और किस तरह से जादा से जादा पैसे कमाने के काबिल बना जाए, आज आप ये बोल रहे हैं कि यही सिर्फ एजुकेशन प्रोवाइडर का ये ख्याल करनी पड़े हैं, तो ये आपका ये ख्याल है, ये थोड़ा सा मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा ठैर के देखना चाहिए, कि ये इखलाकी जो वैल्यूज आप चाह रहे हैं, कि एजुकेशन सिस्टम की प्रोवाइडर के लिए जरूरी है कि प्रोवाइड करें, तो आप इकरा के हवाले से किस तरह देखते हैं, आप स्किल्स तो प्रोवाइड करेंगे ही, जो कि उनको कारामत बनाएं, लेकिन आपने कहा कि आप जो रोबोट्स हैं, वो इनसान के बहुत सारे काम जो पहले करने के थे, अब वो उड़ कर लेंगे, तो आप रोबोट्स को वैसे आप यह देख रहें कि वो रोबोट्स जो हैं वो आके हमें इमपावर कर देंगे। आप यह देख रहे हैं कि इनसान की इक्सेंशन आप इस तरह देख रहा है रहा है। बिलकुल ऐसे ही है। देखे आपने इखलाकियात की बात की कि एकरा यूनिवेस्ट्री या कोई भी जामिया आप नए दोर के अंदर किस किसम की इखलाकी तालीमात या तालीम देगी अपने बच्चों को। आप अपने माश्रे को अगर आप रोज बरह जिन्दगी को अगर हमारे आसपास हाथ साथ हो रहे होते हैं हमारे और हम उनको बहुत तेजी से भूल भी रहे होते हैं ये गो के इनसान की नेचर का हिसा है लेकिन हम बहुत ही बेहिस से होते जा रहे हैं हमारे आसपास घुर्बत भी नजर आ रही होती है लेकिन उसके बाद भी हम आज भी दस पर आना है ये है वो बनियादी गरबर या बनियादी इनहराफ इखलाकी कदरों से जो के थर्ड इंडिस्रियर रिवलूशन ने ले आया है इसके खदोखाल आपने भी जैसे मैंने आपको आइडेंटिफाय करके दिया तो सबसे बड़ी इखलाकी कदर जो है वो एहसास की कद अगर हमारा बच्चा और हमारी जामियाद इनसानियत को बाकाइदा एक इखलाकियात की पैरामीटर में ले आएं और वो एहसास मैं नॉस्सेल्जिक नहीं हो कि कोई खतम हो गया या अफलाना हो गया आज भी है एहसास लेकिन वो थोड़ा सा थोड़ा सा हमें ये नजर आत देखा ये किसी नेशन का मामला तो रखा ही नहीं गया ये किसी रिलिजन का मामला भी नहीं रखा गया ये किसी भी मुल्क और कौम का भी मामला नहीं रखा गया तो अब आभ ये देखिए कि हमने भी यही करना है कि हमारे बच्चे के अंदर जो एहसास था और है उसको उज मैं और आप अलग नहीं हैं, मैं और आप एक दूसरे से interconnected हैं, ये बहुत important element है, मेरे माशरा हो या मेरी nature हो और या दूसरे इनसान हो, उनके माशी इस्तदाद कुछ भी हो, हम लोग आपस में interconnected हैं, सरमायादार तपका हो, वो इतना interdependent है labor पे कि वो अपना काम खुद नहीं कर सकता, आज जब हुआ pandemic का मामला, labor ने भी वो ही मास लगाने पड़े, और मालिकान को भी वो ही मास लगाने पड़े, वो divide जो थी बिलकुल ही खतम होगे, हम को यही चीज़ करनी है, कि हमारी अखलाकी कदरों में, जिन्दगी की एहमियत, और इनसान की एहमियत, और इस बात की एहमियत कि हम लोग एक दूसरे के साथ जुड़े वे हैं, हम एक दूसरे पर बोज नहीं हैं, हम एक दूसरे का सहारा हैं, यह हैं वो इखलाकी कदरें जो जामियात को बकाइद अपने नसाब के अंदर शामिल करनी चाहिए, तो basically नसाब भी हमारा तबदील होगा, और उ थर्ड इंडिस्रियल रिवलुशन के दौरान, जो हमारी कदरें थी, उन कदरों को में बहतर बनाना है आज की जरूरत के तहत, जहां पर हमें एक गलोबल क्राइसिस से गुदर रहें, इसको कोई भी एक मुलक अपने तोर पे सॉल्व नहीं कर सकता, यह तमाम मुलक को मिलक इसके एक साथ काम करना होगा, इसमें हमें लोकली भी काम करना होगा, हमें रीजनली भी काम करना होगा और गलोबली भी काम करना होगा, जो अपने जो टेक्नॉलजिकल डिस्रप्शन के हवाले से जो हमारी क्राइसिस आने वाला है, इसके तरह आप बार बार इशारा कर रह तो इस सुरत में इनसान किस तरह से यूसफुल रहेगा, किस तरह से वो इस सस्टेनवलिट मॉडल को बेहतर कर पाएगा, तो इसमें इसके हवाले से भी ये 2030 का प्लैन सिंध गवर्मेंट बनाने की कोईश कर रही है, कि एड्यूकेशन को आगे के लिए किस तरह से रिफॉर् देखे पहले तो अगर आप मैं पाकिस्तान के हवाले से बात करता हूँ, पाकिस्तान जो है उसके स्पेसिफिक चैलेंजिस क्या हैं, पाकिस्तान के स्पेसिफिक चैलेंजिस आज गो के 2020 में हैं, आज भी यूनिवर्सल प्राइमरी एड्यूकेशन हमारे के स्पेसिफिक च यही नज़राता है, कि मेर तालिम बहतर नहीं हुआ है, बलकर उसके अंदर एक इनताथ आया है, एक जबाल आया है। आज भी जो हमारे पुराने लेवल के टीचर्स थे, उनके बारे में हम उनके गुन जरूर गाते हैं, कि वो जमाना जो था उसके अंदर हमारे उस्ताद ऐसे होते थे और आज हमारे उस्ताद ऐसे नहीं है यानि वो जो बुनियादी सवालाद जो आज से 73-74 वरस पहले थे पाकिस्तान के साथ वो आज भी मिलकुल मौजूद है जो बात समझने की है वो यह समझने की है कि हमने अपने पास से और प्रेसेंट को कैसे गुजारे कि हमारे बच्चों का आने वाला फ्यूचर बहतर हो जाए अब आप यह देखिए कि हमारा बच्चा जो है मैं जो बार मुझे बहुत इसमें जो खुशाईन बात नजर आती है कि गो के अकसर लोगों को उसमें जेनरेशन गैप नजर आता है और जेनरेशन गैप बड़ा रेपिटली बढ़तावा नजर आता है मुझे ये नजर आता है कि हमारा आने वाला जो बच्चा है और जो हमारी आने वाली नसल है और जो अभी आ रही है जिनसे हम इंटरेक्ट कर रहे हैं वो बहुत इंपावर्ड है टेकनॉलोजी ने उनको बहुत इंपावर्ड कर दिया और उन्होंने हमसे जादा उनको multiple perspective जिन्दगी के बारे में नजर आ रहा है वो हमसे जादा इनसान हैं हमसे जादा इनसान इस वज़े से हैं कि हमने industrial revolution की हम लोग extension हैं और वो उसकी critique को observe कर रहे हैं जहां पाकिस्तान के अंदर अभी मुझे यह चीज रदर आती है कि पाकिस्तान का बच्चे के अंदर अगर यह चीज मौजूद है तो यह जो आप देख रहे हैं technological disruption जो होने को जा रही है तो एक quantum leap पाकिस्तान का तालीमी निजाम और पाकिस्तान की मईशद इसके अंदर ले सकती है relying on the skills और innate skills जो नेचर ने हमारी अभी आंदा आने वाली नसल को और इस नसल को दे दी है तो यह एक बहुत important और खुशाहिद बात है यह ingredient जो है और इसी पर ही हमें capitalize करने की जरूरत है जो मैंने पहली भी कहा कि आने वाली skills भी ऐसी skills हैं हमने बच्चे को यही चीज सिखानी है कि वो problem को solve कैसे करे वो problem को जब solve करना है उसने तो उसने सोचना है जब problem को solve करना है तो उसने तखलीक करना है problem को अगर solve करना है तो उसने reasoning करनी है problem को अगर solve करना है तो उसने multiple perspective की acceptance अपने अंदर डालनी है यह चीजें skill भी पैदा कर रही है और यह चीजें कदरे भी पैदा कर रही है तो यह जो एकदार और skill का कहने चाहिए amalgamation है इनसान और उसको सोच के साथ जैसे जोड़ना है यही हमारा पाकिस्तान का बनियादी challenge भी है और यही पाकिस्तान का सबसे बड़ा इस वक्त opportunity भी मौज़ूद है देखिए आपने कई किताबे पढ़ी होंगी जिसमें एक किताब और भी थी जो अक्सर पढ़ाई जाती थी और उसने उस बारे में निशान दही करने की कोशिश की कैसे third world से तबदीली आसकती है या change लाई जा सकती है तो मुझे भी ऐसी ही लगता है मुझे भी ऐसी ही लगता है कि देखिए ये तबदीली नमू हो रही है हमारा बच्चा खुद से अजाद हो रहा है और हमारा बच्चे खुद से अजाद होने का मतलब नहीं कि वो self independent हो रहा है खुद से अजाद होने का मतलब ये है कि हमारा उसमें कोई contribution नहीं है हमारा उसमें फिल वक कोई contribution नहीं है हमारा contribution अभी भी ये है कि हम उसको एक engineer के रूप में देख लें एक doctor के रूप में देख लें या एक structure रूप में देख लें बजाए इसके कि हम ये देखें कि फलाने करने के अंदर, एक्सेल करने के अंदर, हम उसको वही structure करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे भी है, तो हमें भी इस post-structural world के अंदर, अपने निसाब को इन तमाम boundaries से निकालना होगा, और इन तमाम structure से निकालना पड़ेगा, जो preconceived third industrial revolution की values हैं, और इस inherent fallacies की वज़ा से, हम इन क्राइसिस पर पाँज गए से डोट साब यह आप एक बात अपने यह तो बहुत अची तरह से हमें बताया कि किस तरह से पाकिस्तान के लिए एक उपर्चिनिटी का टाइम भी है इन फैक्ट सारे डेवलपिंग कांट्रीज के लिए एक उपर्चिनिटी भी है कि जादातर ममालिक में आप जैसे पॉइंट आूट कर रहे हैं कि यूद की तादाद बहुत बड़ी है और यूद चूंके चेंज के सबसे बड़ा जरीया होता है और आज इन तमान टिकनालोज आज एक हाक है इसके बारे में अब बताईए कि यह जो बात कहते हैं यह किस वज़ा से आप यह वाली बात कहते है देखें इन टूल है अगर यह राइड मैं इसको चौंसीडर नहीं करूंड तो हम डिप्राइव करेंगे अपने बच्चों को और उन नसलों को इन तमाम चीजों से जिसकी तरफ मैंने बार पतानी को जब शुरू है कि मैं कैसे उस राइट को महरूम कर दूँ फिर हम कैसे महरूम कर दें उनको जिन्दगी को नए सिरे से और सही तरीके से देखने से इंटरनेट एक टूल है एक दूसरे से कनेक करने से तो मैं कैसे महरूम कर दूँ और अपने बच्चे को या अपनी नसलों को या इनसानियत को एक दूसरे से दूर कैसे कर दूँ तो अगर इंटरनेट इस तरह का टूल है जो कि कनेक्ट कर रहा है इंटरनेट एक ऐसा टूल है जो कि आपको जिन्दगी को जिन्दगी का मकसद बताने की कोशिश कर रहा है तो मेरे खाल में ये हर इनसान का हग होना चाहिए जैसे के पानी हग है जैसे के हवा तालीम अच्छी सब बीजिए अब इंटरनेट एक टूल है एकसिसिंग इन्फरमेशन तो जैसे मैंने अब बता है मेरे बच्चा क्यों महरूम रहे सिर्फ इस बनियात पे कि डिवलब कंट्रीज की बैंडविध कैपसिटी बहुत हाई है तो वो डाउनलोड बड़े अराम से इन्फरमेशन कर लेगा हमारी बैंडविध कैपसिटी इंटरनेट के राउटर्स की इशूस बहुत जादा हैं तो हम लोग बैंडविध कैपसिटी की वज़ा से उस इन्फरमेशन को डाउनलोड नहीं करेंगे तो इसका मतलब बहुत ही इसके बामले में दुनिया को और इनसानों को एक फैसला करने की जरूरत है और रियासतों को एक फैसला करने की जरूरत है कि हम इसको बिल्कुल वही एहमियत दें और इसकी रसाई इस तक रसाई अपने तमाम बच्चों की मुम्किन बनाएं वरना हम लोग बहुत पीछे रजाएंगे तो आप एक तरफ ये गवर्मेंट की भी इसको जिमदारी समझते हैं और बिजनसेस की भी आप जिमदारी समझते हैं कि ये पार्टनर्शिप में इस बात को इंशोर करें कि हर इंसान को इंटरनेट अवेलेबल हो ताके वो उसके पास एकुल एपरिशुनिटी हो जिन तक पहुंचने की इंफॉर्मेशन तरफ पहुंचने की निट्वर्क करने की तो ये ये इस वज़े से आपने इसको एहम बताया तो डॉक्साब अभी हम लोगों ने जितनी बातें की इसमें एक तो हमारे बात क्लैरिटी आई कि हम इंटर कनेक्टेड भी हैं इंटर डिपेंड होगा जहां वो इस मशीन को इस्तामाल करके अपनी क्वालिटी ओफ लाइफ और एकॉलिजी को बहतर बना पाएगा और इसके लिए युनिवर्स्टी का और अदार जो जितने तालिमी अदारे हैं उनका क्या रोल हो सकता है तो डॉक्साब सोचल रिसपॉंसिबिलिटी के ह मैं कहता हूं हमने निसाब की align को सोचल रिसपॉंसिबिलिटी को और अपने कल्चर जो युनिवर्सिटी का कल्चर है उसको पाकाईदा इक एहमियत दी दी है निसाब में कई कोरस हैं सोचल रिसपॉंसिबिलिटी के जो कि बच्चों को कम्यूइटी के साथ निक करते हैं एक कोर्स है जिसको हम कहते हैं Ethics and Social Responsibility Course उसके तहए हजारों बच्चे मुख्तलिफ प्रॉजेक्स हुआ वो डिस्ट्रिबूशन अफूड का हो हुआ वो प्रोविजिन अफ ड्रिंकिंग वाटर का हो हुआ वो प्रोवाइडिंग हेल्थ फैसिलिटी का हो खुआ वो गंदगी को साफ करने का हो खुआ वो किसी की Breast Cancer Awareness का हो यह मुख्तलिफ प्रोजेक्स बच्चे जो हैं उसके अंदर कर रहे हैं यह पिछले एक साल के अंदर ही हमारे बच्चों ने जाके स्लम एरियाज में जाके काफी काम किया और उन बहुत सारे बच्चों को जो स्लम एरियाज में कर उन बहुत कांट्रीटOS किया लेकिन बहुत सारे बच्चों ने अपने घर में रहकर भी बहुत सारे काम किये और एक दूसरे को मैं आपको कैसे बता credibility मुक्तलिफ बैब्स की फॉर्म में लोग आए कि भाई अब आपको ये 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 दवा इस्तेमाल करने चाहिए कोविड के अंदर अगर आपको ये वाली सिम्टम्स आरे तो आप ये कीजिए अगर आप कारिंटीन भी अगर हुए तो कारिंटीन होने के बाद डिप्रेशन में जो लोग गए उनके साथ इंटरनेट ने और हमारे बच्चों ने कैसे कनेक किया इस कोर्स के थूरू ये सब की सब चीज़े हैं जो के हमने युनिवरसिटी के कल्चर के अंदर उनके अंदर इनकल्केट कर दी है और इसी को मजीद तक्वियत बख्षनी चाहिए और तवाना करना चाहिए है मजीद कोर्सिटी की सता पे इसी इसास को के हमारी एक इखलाकी जमेदारी है और वो इखलाकी जमेदारी हमारे बच्चे जिसना से निभा रहे हैं हमें उनको खराजय तहसीन देना चाहिए उन इस्ताज़ा को खराजय तहसीन देना चाहिए जिनों ने इस तमाम कोविट के बावजूद लाखों बच्चों को इंगेज करके रखा कता है नियुक्त फ़स में लेना की इंटरneट के जो भी मसायल हों they were able to connect with them,they were able to engage them, वो जो depression आपने देखा, जो के मघरिबी माशुरे में आया, वो जो आपने recession देखा, जो के मघरिबी माशुरों में आया, वो हमारे में नहीं यहां पाया वो क्यूं नहीं आ पाया, वो इसी बन्यात पे नहीं आ पाया कि इन बच्चों ने और इन अस्ताओज़े ने आपस में एक दूसरे के साथ एक वास्ता और एक तालुब बर्करा रखा और ये वास्ता और तालुक एकरा यूनिवरस्टी ने अपने लर्निंग मेनेजमेंट सिस्टम के थूरू इनके दर्मियान एक इस्टैब्रिश रखा बहुत सारे सवालात आए, बहुत सारे इशूज आए कि जनाब मेरा इंटरनेट नहीं चलता, टीचर मुझे असाइन्मेंट की डेडलाइन दे रहा है, कई किसम के इस्टैब्रिश लेकिन सबसे बड़ी खुशाइन बात ये थी कि हमने अपने बच्चों को सुसाइट की तरफ रागब नहीं होने दिया, उनके बिहेवियर को सिवल सुसाइटी में काफी जादा अन्रेस्ट हो जाएगा कोविट के बाद और दौराने कोविट वो नहीं होने दिया, ये एक सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी के कोर्स ने किया, और एक हमारे अस्ताद्जा ने किया, कि इन लोगों ने इन लोगों को इंगेज रखा, और ये सब प्रोवाइट किया हमारी ऑनलाइन लर्निंग की स्टाइटीजी ने, कि इनको इंगेज रखा जाए, जहां आप डिसंगेज होते, यकीन मानिया, आपका माशिरा किस हालत में होता, उसका तसवर करना भी, तकरीबन, उसका तसवर ही एक हवलनाक है, और हमें अल्ला आपने तौफीग दी, कि हमने इसको कर लिया, और सब ये आखरी एक सवाले से पहले कि हम मदीज सवाल अपने नादरीन के लेने शुरू करें, और ये सवाल ये है कि आपने अकराई इनिवरसिटी पहली इनिवरसिटी बाहिद इनिवरसिटी है पाकिस्तान की, जिसने एक तौफीर स्टडी इनिवर्सिट इनिजन के नम से स्टैबलग किया है, ये इनिवर्सिटी इनिवरसिटी ने एनिशेटिव लेना ज़रूरी है कि शाथ है , शाथ है बात ही है कि हम माजी में जिन्दा नहीं रह सकते हैं और हम हाल में जो जिन्दा है वो इस तरह से रहना चाहिए कि हम अपने मुस्तक्बिल को सवार सके हैं अम मुस्तक्बिल कैसा होगा उसके बारे में जानने की जरूरत है और उसके बारे में जानने की जरूरत इस तरह इसलि आप मुस्तख्बिल के बार के बाते कैसे होगी think tank कैसे बनेंगे, forum कैसे बनेंगे, कैसे आप world के scholars के साथ connect होगे, कैसे वो अपने experiences बच्चों के साथ share कर रहे होंगे, कैसे multi perspective जो है आपकी life के अंदर आ रहा होगा, कैसे बच्चों को आपके एक exposure मिल रहा होगा, आज आप द यानि विल्यू बिलीव इट के बच्चों ने हमसे जादा इसकी एहमियत को समझ लिया है कि अगर ये बच्चे हमारे मुस्तक्बिल हैं तो हमें इस इंसीट्यूट को बहुत पहले काईम कर लेना चाहिए था और हमें इस मुस्तक्बिल को सभानने के लिए ही ये इंसीट्यूट बनाया है बहुत शुक्रिया जोट साब अब चन्द सवालात हैं जो हमें मिले हैं नादरीन की तरफ से वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ एक सवाल तो हमारे पास है जो एक पेरिंट का ये सवाल है इनों उनके का एपको से काम के लिए कौन से स्किल्स के लिए था कौन सी जॉब्स हम एक्सपेक्ट करें कि ये मेरी बेटी कर पा रही होगी या जिसकी दरूरत पड़ेगी जिन स्किल्स की वो कौन से आप अब से गुजारिश ये है कि आप अपनी बेटी के साथ इंटेरेक्ट करें और ये देखें कि वो खुद क्या करना चाहती है और ये द अल्टीमेटली खुदी एक्सिलेंस आजाती है कोई भी जॉब कोई भी मजबून बेकार नहीं होता अगर उसके अंदर शौक मौचबूत है तो हमें ये देखना चाहिए कि हमारे बच्चों की रुजहान किस तरफ है और इस बच्ची का रुजहान किस तरफ है और हम में ऐ किसी भी एक स्पैसिफिक जॉब की तरफ हाइलाइट नहीं करना चाहता है मैं बच्ची की रुजहान और बच्ची की शौक की तरफ हाइलाइट करना चाहता हूं हमारा काम सिफ और सिफ यह है कि उसको कैसे बच्चे को फैसिलिटेट करना है कि उसको अचीव कर सके बहुत स इविए निजिनिरिंग के हवाले से बहुत सारी जॉप हैं, लिबरल आर्ट्स के हवाले से बहुत सारी जॉप्स हैं, मैंने फिर कहा कि मकसद बच्ची के रुजहान और शौक को देखी है, एक्सिलिंस खुद आजाएगी, सरमाया, मनी, ये सारी फेक टरम्स है, ये सब फेक और money खुद value less हो गई over a period of time तो बेतर है कि हम यह देखें कि इस बच्ची का शौक किस तरफ है और उसको उसकी तरफ रागब करने की कोशिश है और उसकी मदद करें इसका अब करें दूसरा सवाल है डाट साब यह एक इन्वरस्टी के प्रोफेसर है और इनका यह कहना है कि मैं updated अपने skills को कैसे रखूँ नए दस साल के बाद या मैं आगे future में अपने आपको relevant रखने के लिए क्या कर सकता हूँ बहुत मुश्किल सवाल है दस साल बाद पतनी हम लोग जिन्दा रहते हैं यह जिन्दे लेकिन इसको update रखने के लिए इंटरिक कीजिए नौजवान लोगों से नौजवान लोग आपको खुद बताएंगे के आने वाला culture क्या है जब आप नौजवान लोगों से इंटरिक करते हैं ना सिर्प अंको तबानाई मिलके बलके नए खयालाद में बलते हैं आपको पता चलता है उनकी जरूरियात क्या हैं जब आपको उनकी जरूरियात का पता चलेगा तो आपका खुद बाखुद आप अपने अंदर वो इसकिल्स पैदा करने की कोशिश करेंगे अपने आप उसना से इंपावर करने की कोशिश करेंगे क्योंकि हमने एक role presume कि हम उस्ताद हैं तो जब हम उस्ताद हैं और हमने उनके जरूरत पूरी करनी है तो हम आटमेटिकली अपनी continuous professional development पे एहमियाद देना शूर कर देंगे तो इंटरेक कीजिए उनकी जरूरियाद को जानी है और जरूरियाद के लिहाद से अपनी सलायोतों में अजाफ़ा कीजिए प्रॉप सब एक तीसरा सवाल जो है यह है दोबारा इन्होंने social responsibility के हवाले से यह बात आप से जानना चाहरे है यह यह कहते हैं कि एकरा युनिवरिसिटी सस्टेनिबल डिवलप्मेंट बोल्स को पूरा करने के लिए इन्होंने क्या काम किया है आपका क्या काम है और आगे क्या एनदा है एक रह युणिवस्टी ने देखिए टाइम्स इएर और एजुकेशन की एक रगार रैंकिंग होती है सस्टेनिबल डिवलोपन्ट रैंकिंग आपकी जामियात ने किस ने सस्टेनिबल डिवलोपन्ट गोल की तरव गए हैं तो मेयारे तालीम की सथा पर एक रहा यूनिवेस्टी जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर और अब पूरे वर्ल के अंदर टॉप 300 यूनिवेस्टीज में आ रहे हैं सस्थेनिबूर्यपनडू की रैंकिंगे अंदर इसी तरही से टाइम्स हाइर इड़ुकेशन की सस्थेनिब डिवलिपमेन्डू की जो रैंकिंग है सिन्द में से कोई जामिया इंकलूडिंग जो यहां पर बड़े बड़े बिजनस अड्मिस्टरिशन स्कूल्स है जिनकी एक तारीख भी है वो नहीं लिस्ट हुए हैं एक राई यूनिवस्टी लिस्ट हुए है यह सारी चीजे मुमकिन हो पाइं इस वज़ा से क्यूंकि हम लोगों ने पहले से इन तमाम चीज़ों को परसीव कर दिया है और हमने पहले से इन तमाम रिक्टिस पेसं समय पaking स्क्याव कर लिया इनका ये कहना है कि मैनेजमेंट के हवाले से क्या तबदीलियां एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये फ्यूचर में और उसके लिए किस तरह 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 यारी कर सकते हैं पैली बात तो ये कि जैसे मैंने आपको कहा के सौच की सता पर काफी चीज़ आगे बढ़ गए तो इसी तरहीके से थे प्रक्राइक्टिस भीष बदेल गई ये अभीमेनेजर अब प्रैक्टिस किसी भी साउंटिफिक कोर्सेज हैं इस तरह के डिजाइन कर रहे हैं हमारा क्या एरादा है इस तरह की जी देखिए हमारे पास ना सिर्फ कोर्सेज हैं बलके कल्चिरल प्रैक्टिस भी मौझे और आपका खुद अपना इंसिचूट ऐसे कई कोर्सेज आफर करने को जा रहा है तो वो हमारी वेब सा कर शळ्या करता हूं डॉक्षाब आप तश्रीफ लाय आपमें आज हमें बताया कि emerging trends क्या है और थिव में बताया के education को कैसे शेप करने की आप कोशिश कर रहे हैं हमें डॉक् Oh Wie Ist Away कि किए चैलेंजेश एं एक़ूनमी में नए trends क्या है और इन तमाव चीज़ों को हमें सिर्फ sustainable development goals के इताब से यह नहीं देखना बलके हमें values integrate करनी हैं, इंसानियत की values, हम सब के सब interconnected हैं, हम सब interdependent हैं, अब इस interconnection को इस interdependence को समझते हुए empathy के साथ हम जो फैसले करेंगे, वो फैसले तैय करेंगे, कि इनसानियत, इनसान के दोर पर हमारी मेसल बाकी रहेगी, क्या नहीं रहेगी, हम दोबारा से आपके साथ हादर होंगे आपके पास, एक नए मेमान के साथ, और हम emerging trends के बारे में बात करते रह फिर आप अपना वो लाया अमल तैयार करें, जिस पर चलकर आप अपने future को अपनी मरदी के मताबब बना पाएं, आपका बहुत शुक्रिया, आपकी बड़ी महरवानी, फिर दोबारा मुलाख़ात हो, खुदा आख़ाए.